अधिष्ठान पारमिता से परिपूर्ण होना। अधिष्ठान का अर्थ है निर्णय लेना, निश्चित होना, संकल्पित होना और अपने निर्णय के प्रति दृढ़ होना, अडिग होना, किसी भी हाल में, हर हाल में संकल्पित होना। यदि कोई अच्छा तैराक है, वह नदी के इस पार खड़ा है और उसका लक्ष्य है कि, कि वह नदी के उस पार तैर कर जाना चाहता है, उसे अच्छी तरह से तैरना आता है, उसे तैरने के बारे में संपूर्ण ज्ञान है, मगर इस ज्ञान का क्या लाभ यदि वह नदी में जाकर तैरने का निर्णय ही न ले। वह नदी के इस पार चाहे कितनी भी योजनाएं बना ले और तैरने का ज्ञान भी प्राप्त कर ले, उसे उसका कोई लाभ नहीं होगा। उसे नदी के जल में उतर कर तैरने का निर्णय लेना होगा, उसे नदी में उतरने का संकल्प लेना होगा और साथ ही साथ उसे दृढ़ संकल्पित होना होगा कि जो उसे सही तैरने का ज्ञान है उसका उपयोग कर नदी के उस पार तैर कर वह पहुंच जाएगा और वह सारी बाधाओं को पार कर अपने लक्ष्य यानी नदी के दूसरे तट की ओर पहुंच जाता है। तो अपने निर्णय के प्रति दृढ़ता ही अधिष्ठान पारमी होती है। यहां पर भी अधिष्ठान के दो भाग होते हैं, जिसमें पहला है कि जो निर्णय लिया गया है उसकी सत्यता की जांच, और दूसरा है उसके प्रति दृढ़ता, कि उस सत्य के प्रति दृढ़ या अचल होना। तो जहां पर निर्णय या संकल्प का सही होना चाहिए, यदि यह संकल्प ही गलत निकल गया तो गलत संकल्प के प्रति दृढ़ता और खतरनाक हो जाती है। जीवन पर इसका बड़ा ही नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। गलत संकल्प, बुरे संकल्प या दुष्ट संकल्प के परिणामों के संदर्भ में तथागत बुद्ध सावधान करते हुए संयुक्त निकाय के खज्जनीय वर्ग में तथागत बुद्ध कहते हैं, लोभी, विलासी, दुष्ट संकल्प वाला, भ्रांत चित्त, मूढ़ स्मृति, असंप्रज्ञ।
कुलपुत्र दोहरी मार सहता है। वह गृहस्थ के भोगों से भी वंचित रहता है और श्रमण भाव को भी नहीं पूरा कर पाता। तो लोभी जिसके अंदर लालच हो, विलासी कामुक सुखों से पीड़ित पिपासु व्यक्ति, दुष्ट संकल्प वाला यानी बुरे कार्यों को करने का निर्णय लेने वाला व्यक्ति, जो झूठ बोलने, चोरी करने, हिंसा में लिप्त रहने, लैंगिक दुराचारों में पड़े रहने, मादक पदार्थों के सेवन या नशीली वस्तुओं के नशे में पड़े रहने से भ्रांति चित्त, जिसका चित्त पूरी तरह से भ्रमित हो, इस प्रकार के कमजोर व्यक्तित्व वाला व्यक्ति सदैव दुख में पड़कर कराहता ही रहता है। उसकी व्याकुलता, घबराहट, बेचैनी कभी भी उसका पीछा नहीं छोड़ती। ऐसा व्यक्ति गृहस्थ के भोगों से भी वंचित रहता है और उसे किसी भी प्रकार का श्रमण भाव भी नहीं मिल पाता। तो संकल्प या निर्णय सही होना चाहिए और अपने इस दृढ़ संकल्प में आने वाली कुछ विशेष चेतावनी देते हुए बुद्ध मध्यम निकाय के महासारोपम सूत्र में कहते हैं, एक समय बुद्ध राजगृह में गिज्झकूट पर्वत पर विहार करते थे। वहां पर उन्होंने देवदत्त को लेकर भिक्षुओं को समझाया कि यदि कोई कुलपुत्र अपने दुखों का अंत करने के लिए घर से बेघर हो प्रवज्जित हो जाए, परंतु प्रवज्जा के फलस्वरूप लाभ सत्कार प्रशंसा पाकर यह सोचने लगे कि मेरा संकल्प पूरा हुआ और इस बात को लेकर अभिमान करने लगे और प्रमादी हो जाए, तो वह दुख में ही पड़ा रहेगा। ऐसे ही वह व्यक्ति दुख में ही पड़ा रहेगा जो शील संपदा अथवा समाधि संपदा अथवा ज्ञान दर्शन के आराधन से अपने संकल्प की पूर्ति होना मान लेता है और इस बात को लेकर अभिमान करता है और प्रमादी हो जाता है। इसके विपरीत यदि कोई कुलपुत्र ज्ञान दर्शन से भी अपने आप को परिपूर्ण संकल्प न माने और न इस बात का अभिमान करे, न प्रमाद करे, तो वह अकाल विमोक्ष का आराधक हो जाता है। ऐसा व्यक्ति अकाल विमोक्ष से चुक्त हो जाए, इसकी संभावना नहीं होती है।
तो यदि कोई यह सोचे कि केवल घर बार को छोड़कर भिक्षु या साधु बन जाए और वह ऐसा सोच ले कि उसका संकल्प पूरा हो गया और इसका उसे अभिमान या घमंड हो जाए तो यह भी उचित नहीं है। और यहाँ पर एक विशेष परिस्थिति का संदर्भ देते हुए बुद्ध सावधान करते हैं कि यदि सब कुछ छोड़ने के बाद लाभ, सत्कार, प्रशंसा यह सबसे महत्वपूर्ण है जो भिक्षु के मार्ग में बाधा बन जाते हैं, क्योंकि भिक्षु बनने के बाद जब भिक्षु का नाम होने लगता है तब उसे मिलने वाले लाभ, सत्कार व प्रशंसा से वह प्रभावित होने लगता है और इस कारण उसके अंदर अभिमान जागृत होता है और वह पुनः अपने मार्ग से भटक कर दुख के दलदल में पड़ जाता है। ऐसा ही उदाहरण बुद्ध द्वारा अपने चचेरे भाई देवदत्त के बारे में दिया जाता है कि जिसने भिक्षु बनने का निर्णय लिया और उसे यहाँ पर लाभ, प्रशंसा व सत्कार मिला, जिसके कारण उसके अंदर अभिमान जागृत हो गया और वह मार्ग से भटक गया। तो इसी प्रकार के दुख मुक्ति के मार्ग के अवरोधों को समझाते हुए बुद्ध संयुक्त निकाय के लाभ सक्कर संयुक्त के पठम वर्गों में स्पष्टीकरण देते हैं। बुद्ध भिक्षुओं को समझाते हैं कि अनुत्तर योगक्षेम निर्वाण के मार्ग में लाभ, सत्कार, प्रशंसा कठोर, कटु और रूक्ष विघ्न कारक होते हैं। अतः तुम्हें यह सीखना चाहिए, हम उत्पन्न हुए लाभ, सत्कार, प्रशंसा को छोड़ देंगे। उत्पन्न होने पर ये हमारे चित्त में ठहर नहीं पाएँगे। तो लाभ, सत्कार, प्रशंसा यानी लाभ का अर्थ किसी के द्वारा दिया गया किसी भी प्रकार के लाभ को स्वीकार कर लेना, जो हो सकता है उससे प्रभावित हो जाए। किसी व्यक्ति द्वारा किए गए सत्कार, आदर सम्मान या खातिरदारी या सेवा से प्रफुल्लित हो जाना और किसी के द्वारा की गई खुद की प्रशंसा, बड़ाई, तारीफ जिससे आनंदित हो जाना, ये सभी भी भिक्षु के मार्ग में बाधा उत्पन्न करते हैं। और फिर इसी संयुक्त निकाय के द्वितीय वर्गों के अनुसार कि कई लोग सोना चांदी, अन्य संसारिक पदार्थों इत्यादि के लिए जानबूझकर झूठ नहीं बोलते। लाभ, सत्कार, प्रशंसा पाने के लिए ऐसा कर लेते हैं।
निर्वाण के पथ पर लाभ, सत्कार, प्रशंसा से होने वाले विघ्न को ध्यान में रखते हुए भिक्षुओं को सीखना चाहिए, हम उत्पन्न हुए लाभ, सत्कार, प्रशंसा को छोड़ देंगे। उत्पन्न होने पर ये हमारे चित्त में ठहर नहीं पाएंगे। तो यहां पर किसी भिक्षु या साधक जो अपने दुख मुक्ति के मार्ग पर अग्रसर हो, तो यह भी हो सकता है सोना चांदी या अन्य संसारिक पदार्थों के प्रति कोई लोभ ना हो, या उसने संसारिक पदार्थों के प्रति चाह को समाप्त कर दिया है, मगर वे भी लाभ सत्कार प्रशंसा से अभिभूत होकर बहक जाते हैं। और बुद्ध यहां तक इसी संयुक्त निकाय के तृतीय वर्गों में कहते हैं कि बुद्ध ने भिक्षुओं को समझाया कि एकांत में कोई अकेली सुंदर स्त्री भले ही किसी के चित्त को न लुभा पाए, परंतु लाभ, सत्कार, प्रशंसा उसके चित्त को फांस लेते हैं। तो हो सकता हो कोई सोने चांदी संसारिक वस्तुओं की आसक्ति से छूट गया हो, और यह भी हो सकता है कि उसे अकेले में कोई सुंदर स्त्री लुभा भी न पाए, मगर ये पूरी तरह से संभव है कि उसका चित्त लाभ, सत्कार, प्रशंसा के कारण फंस जाए और वह दुख के भंवर में पड़ा ही रह जाए। तो बुद्ध संसारिक वस्तुओं, अकेले में सुंदर स्त्री से भी न प्रभावित होने वाला व्यक्ति हो सकता है लाभ, सत्कार व प्रशंसा के कारण बहक जाए। तो इस प्रकार के खतरनाक विषयों से बचने का निर्देश देते हुए बुद्ध इसी सूत्र में आगे कहते हैं। अंत में उन्होंने यहां तक कह डाला कि जिस व्यक्ति की चेतो विमुक्ति अचल हो गई हो उसे छोड़कर यदि कोई व्यक्ति अप्रमत्त, आतापी एवं दृढ़ संकल्प वाला होकर इसी जीवन में सुख विहार ही क्यों न करता हो, उसके लिए भी लाभ, सत्कार, प्रशंसा विघ्नकारक ही होते हैं। अतः भिक्षुओं को सीखना चाहिए, हम उत्पन्न हुए लाभ, सत्कार, प्रशंसा को छोड़ देंगे। उत्पन्न होने पर ये हमारे चित्त में ठहर नहीं पाएंगे। तो इस दृढ़ संकल्प या अधिष्ठान पारमी में प्रथम बाधा पहुंचाने वाले संसारिक वस्तुएं जैसे सोना चांदी से भी ना बहके, दूसरा सुंदर स्त्री भी उसे न फंसा पाए, और इन सब में सबसे जटिल व हानिकारक लाभ, सत्कार व प्रशंसा के कारण भी बहक जाए, तो ये भी विघ्न कारक हैं, हानि पहुंचाते हैं। ऐसा भी व्यक्ति सदैव दुख में ही पड़ा रहेगा।
अतः इन्हें छोड़ देना चाहिए। इन विषयों का भी हमारे चित्त पर कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। तो इस प्रकार का ही दृढ़ संकल्प लाभकारी होता है, अन्यथा ये विषय जीवन में लाभ की जगह हानि उत्पन्न करते हैं और ये भय का कारण बनते हैं। और इन्हीं विषयों का फिर से स्पष्टीकरण करते हुए बुद्ध मज्झिम निकाय के भय भैरव सूत्र में कहते हैं, एक समय बुद्ध श्रावस्ती में अनाथपिंडक के आराम जेतवन में विहार करते थे। वहां जानुस्सोणी नाम का ब्राह्मण उनके पास गया और उनसे वार्तालाप करते हुए उनसे कहने लगा, हे गौतम, कठिन है दूरस्थ वनखंड एकांत शयनासन, दुष्कर है एकांत रमण, अकेले विहरना कठिन है। समाधि प्राप्त न होने वाले भिक्षु के मन को वन मानो हर लेते हैं। तो इस प्रकार दुख मुक्ति के मार्ग पर चलने वाली बाधाओं का यहां पर वार्तालाप किया है। तो इसके संदर्भ में बुद्ध आगे कहते हैं कि बुद्ध ने इसका समर्थन किया और कहा, मैं भी जब तक सम्यक संबुद्ध नहीं हुआ था मुझे भी ऐसा लगता था, परंतु मेरे मन में ऐसा हुआ कि जिस किसी श्रमण अथवा ब्राह्मण के कायिक, वाचिक अथवा मानसिक कर्म एवं आजीविका अपरिशुद्ध होते हैं, जो लोभी या काम वासनाओं में तीव्र राग रखने वाले, हिंसा युक्त चित्त वाले, मन में दुष्ट संकल्प रखने वाले, शारीरिक और मानसिक आलस्य से प्रेरित उद्धत और अशांत चित्त वाले, संशयालु, संदेहग्रस्त, अपना उत्कर्ष चाहने वाले पर दूसरों की निंदा करने वाले, जड़ और भीरु प्रकृति वाले, लाभ सत्कार तथा प्रसिद्धि चाहने वाले, आलसी उद्योगहीन नष्ट हुई स्मृति वाले, असंप्रज्ञानी, असमाहित, विभ्रांत चित्त, दुष्प्रज्ञ, बहरे और गूंगे होते हैं। वे दूरस्थ वनखंड एवं एकांत शयनासन का सेवन करते हुए अपने इन दोषों के कारण बुरे भय भैरव यानी भय और त्रास का आह्वान करते हैं। किंतु मैं उन लोगों में से एक हूं जिनमें ये दोष नहीं है। मैं इन दोषों के विपरीत सद्गुणों से संपन्न हुआ दूरस्थ वनखंड एवं एकांत शयनासन का सेवन करता हूं।
तो यहाँ पर बुद्ध बड़ी गहराई से भय को उत्पन्न करने वाली मानसिक परिस्थितियों का वर्णन करते हैं और किस प्रकार से ये परिस्थितियाँ उत्पन्न होती हैं जिनका सामना बुद्ध ने भी बुद्ध बनने से पहले अपने जीवन में किया था। मगर बुद्ध ने दृढ़ संकल्पित हो अपने प्रयासों को जारी रखा और अपने इन्हीं अनुभवों का वर्णन करते हुए बुद्ध आगे कहते हैं कि मैंने भी भयप्रद रोमांचकारी वास स्थानों में विहार किया जिससे कुछ भय भैरव देख सकूँ। जब मेरे पास कोई मृग आता या मोर काट गिराता अथवा पवन पल्लवों को फरफराता, तब मुझे ऐसे लगता मानो भय भैरव आ रहा है। तब मैं सोचता मैं क्यों दूसरों में भय की आकांक्षा से विहरता हूं? क्यों न मैं जिस जिस अवस्था में रहते भय भैरव मेरे पास आता है उस उस अवस्था में रहते हुए उसे हटाऊं। तब मेरे टहलते समय भय भैरव आता तो मैं उसे टहलते हुए हटाता। ऐसे ही खड़े खड़े, बैठे बैठे, लेटे लेटे भी हटाता। कोई कोई श्रमण अथवा ब्राह्मण रात को दिन और दिन को रात के समान जानते हैं। मैं इसे सम्मोह विहार कहता हूँ। मैं रात को रात और दिन को दिन के समान जानता हूँ। हे ब्राह्मण, मैंने न दबने वाला वीर्य आरंभ किया था। उस समय मेरी अमुषित स्मृति जागृत थी, प्रशब्द काया उत्तेजना रहित थी, समाधिनिष्ठ चित्त एकाग्र था। फिर भी मैं क्रमशः प्रथम ध्यान से चतुर्थ ध्यान को प्राप्त कर विहरने लगा। तो इस प्रकार न दबने वाले वीर यानी पूरी तरह से सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होकर दृढ़ संकल्पित हो बुद्ध के प्रयासों के कारण वे बुद्धत्व को प्राप्त हुए। धन्यवाद।